साथ श्रीय काल प्यारे विद्यारतियों, मैं लेक्चरार सिम्रन जीत सेंग एक वर फिर तो अड़ा सारे अंदा स्वाग्द करदा है अपनी एस आउनलाइन जमात विच जिस विच आपां साथी जमात 11 दी जड़ी पुस्तका है ओदे विच कवता वाने पोर्शन विच जड़ा पहला पार्ट दे रखिया बाबा शेक फरीद पिछली जमात विच आपां बाबे शेक फरीद जीदा एक शब्द अते तैन शलोक ओन अधी व्याख्या आपां पड़ी सिगी हुण आपा उस्तो बाद अगे चल दे जी विद्यारतियों सो आजो आपा पूरी गाल कर दे अगले सलोक ओन दी एस आपा पाठनू पूरा करिये अज हाँ जी एगला सलोक का साधा फरीदा खाकना निंधिया एपारी जीवदया पहरा तलै मोया उपपर होई सो ठीक है विधि यार्थियो ये दा तो अनू हाँ बाबा शेख फरीद जी दा पावर्थ समझो मतलब क की है एस शुलोक दे पिछे समझो की कह रहे है बाबा शेख फरीद बाबा जी कहेंदे फरीदा खाक ना निंदिया है hypothesis मिट्टी खाक ना निंदिया है जेड़ दा मतलब होंदा है वर्गा उन इदा अर्थ समझो पहली पंक्ती दा की कहने दे बाबा फरीद जी फरीदा खाकना निंदिया है सानू मिटी दी निंदिया नहीं करनी चाहिदी मिटी नू नहीं निंदना चाहिदा मिटी नू नहीं पंडना चाहिदा अगे खाकू जेड ना कोई मिटी वर्गा हो और दूज्जा कोई नहीं है ठीक है समझागी अगली पंक्ती सुनो जीवद्या पहरा तला है मोया उपर होई जीवद्या दा मतलब होंदा है जदो मनुख जिन्दा है ता ए मनुख दे पहरा थले रहेंदी है पहरा तला है मतलब पहरा दे थले होंदी है जदो अपां जेवद्या होना है स्थिती देवेच की होंदा है मिटी है जडियो पहरा दे थले ऐसा दे तुरे फिर दे आपां ते जदो मनुख मर जन्दा है मुए मतलब जदो मर गया मनुख उस तो बाद उपर होई ते मरन तो बाद उसनू जवें इसलामिक रवायत है ना इसलाम तरम देवेचे रवायत है कि उसनू मरन तो बाद उसनू मिट्टी देवेचे दपया जन्दा है दफनाया जन्दा है उसनू मुया उपर होए ते मरंतो बाद हो मिट्टी है जड़ी ओ उपर आ जाओगी बंदे दे मनोख दे मतलब कहन दा कि है कि सानू मिट्टी दी निंद्या नहीं करनी चाहिए खाकू जेडना कोई मिट्टी वरगा हो और दुज्जा कोई नहीं है जीवद्या पहरा तल है मुया सारी जिन्दगी संसार दे वेच जदों हो अपनी आईउ उमर पोगदा है उदो ता हो मिट्टी है जड़ी हो मनोख दे पैरा थले रहें दी है मुया उपर होए मरंतो बाद उसनू टाक दी है उस दे उपर आ जन दी है समझ गे इस गालनू एस स्लोक दे पिछे बाबे शेक फरीद जी ने निमर्ता वाड़ा सुबा दी गाला कीती है मनोख नू निमर्ता वाड़ा सुबा आपनो ना चाही दा निमर्ता की दे वर्गी होनी चाही दी है जेवेदी निमर्ता मिटी दे वेच्चा है मिटी अपने पैरा थले है मतलब आपने नाल कोई किनिगा वी सावडे एब टक दिये मिट्टी जड़ी सावडे मतलब ओम मरंत आबाद सानू टक दिन लिये सो एक ही है कहना ना मतलब मनोख नो निमरता वारा सुबहा होना चाहिएee मनोख दा nete वरग भी किनिमाभी विधी किया हो जान किने भी अतियाचार हो जान फेर वियो मिट्टी मैं मिले आशोख होए फरीदा जे तू मेरा होए रहे सब जग तेरा होए ठीक है कोच गल्ला तो अनू साम जागिया होनिया ना ऐस लोक देवेचा सो मैं दासना तो अनू की कहना चाहूं दे है बाबाजी बाबा शेक फरीद केंदे आप सवार है मैं मिले हे मनुख तू अपन आपनू सवार ले सवार ले मैं मिले आशोख होए आप सवार है मैं मिले हे मतलब तू आपने आपनू इस काबल बना की तू परमातमा दी दरगा विच कभूल ले आ जावे परमातमा दे चरना विच तेरा निवास होजे तेनू परमातमा दा नाम प्राप्त होवे उनू क्य सवारन द jy साबको पूला रणी इसनुं कहिंक नहीं किया जंद सवारन अपनिया केंब दा मतलब श्लोक慨 ल्चना बाबशेख मंच्रई Nej लोगें दाम सभरीद तो प्रमात्मा आप कि आप सवार है ए फ्रीद जे तू अपने अपनु सवार लवें अपने अंदर ले विकार काम क्रोध लोब मों अंकार नू खतम करदवें ता मैं मिल ही फिर मेरा ते तेरा मेल हो जाओगा क्योंकि अध्यात्मिकता देवेच की आखरी की हुंदा आखरी जड़ा निसाना हुंदा है प्रमात्मा देनाल मिला आपून दा ह।ूँदा है चिक वरीद ये मरा कोवे रहे मतलब जेतू मेरा नामजा पदा रहे मेरा होए रहे मतलब नाम जपना परमात्मा कह रहाए AI बाबा शेख प्रीद जी नो, कि जे तु मेरा नाम जापदा रहें, मेरा नाम सिमर्दा रहें, सब जग तेरा होएं, ये सारा संसार है जेडा, तेरे अगे चोक जावेगा, तेरे अगे चोक जावेगा, सब जग तेरा होएं, जेडे पदार्था दे मगर तु पज्या परदा ओपदार्त तेनू प्राप्त हो जानगे ठीक है प्यारे विद्यार्तियों समझ गे ना गालनू दोबारे सुन लो आप सवा रहे मैं मिले है मैं मिले आसुक होए फरीदा जे तू मेरा होई रहे सब जग तेरा होई ठीक है अगे सुनो अगला शलो की है फरीदा मैं जानेया दुख मुझ कू दुख सबाया जग उचे चड़ के देखिया ता करकर एहा आग बाबा शेक फरीदी ने दुखा दिगाल कीती है दुख हर बंदेनू है दुनिया ते है कोई बंदा भी जिनू दुख ना होई क्योंकि दुख ते सोख दोनों साड़ी जिन्दगी दे दो एहम पहलू है जे मनोख दुखी हुंदा ता सुखी नी हुंदा जे सुखी हुंदा ता दुखी नी सो कदे ना कदे दुख ते सोखे दोनों साड़ी जीवन देवेच चल दे रहेंदे है कदी दुखा आजन्दा है, कदी सोखा आजन्दा है, बाबा शेख परीद आपने दुखानू दूजियां दे दुखानान तुलना करदा है, सुनो की केंदे, फरीदा मैं जान्या दुख मुझको, बाबा शेख परीद जी केंदे भी मैं जान्या, मैं सोचया, भी किते विवजाना शाइन विवजाना विवजाना शावदी करते ता और बनदा शावदी करता यह बनदा अधिके उची जगाते चड़के देख्या पर असल है असल अर्थ है, कि जदो मैं आपने दुखा तो उपर उट के देख्या, की हो या, जदो मैं आपने दुखा तो उपर उट के देख्या, भी मैं सोचा भी मैं आप मिनू बड़ा, मैं बड़ा दुखी है arrivé मैं देखा था सल जोग किने अ कोई दुखी एठी मैं कि दिख़ा है रूमारें कर देने प्रोफ चाद के देखे आला, मैं पूरा ही को पर कर देठी है उपर ओठके देखिया, ठीक है, ने लेके दिना बहुत है है ना, बाकि मैं दशे दिना तवानू, उचे चड़के देखिया, तो कारकर ओं आग, आग मतल्ब दुखा दी आग, भी ओं दुखा दी आग, तो कारकर ही लगी हुई है दुखा दिया गए ये था हर बंदे नू दुख है फिर बाबे शेख फरीद नू आपणा दुख थोड़ा लगड़ लगए दुवारे सोन लो फरीदा मैं जाने दुख मुझे कू बाबा शेख फरीद जी के ने मैं सुचया कि ते मैंनू कले नूई दुख है दुख सबाया जग पर सारा संसार ही दुखी है उचे चड़के देखिया जदो मैं अपने दुखा तो उपर उठके देखिया एस दुनिया वाल ता कारकर एहा अग ताए दुख दी अग सारे कारकर देविच लगी हुई है पाव हर प्राणी दुखी है ठीक है अगे सुनो अगला फरीदा बुरेदा पलाकर गुसा मानना हंडाए देही रोग ना लग गई पल्ले सब किछ पाए बाबे शेक फरीद ने सुखी जीवन दा जड़ी कुंजी है जड़ा सुखी जीन दा जड़ा मंतर है ना ओ दस्याइस श्लोक देवेच उनो की कहीं देखिया फरीदा बुरे होबे पेढ़ी होबे आप उसनो कहा दो ने जीए बंदा बुरा है फरीदा बुरे दा पलाकर हे फरीद तुं उस बुरे बंदे दा भी पलाकर हिपहु पहिं दा भी चंगा कार उस दे बारे भी चंगा सोच अगे गुसा मानन ना हंडाए गुसे नू आपने मान देविच बुरे बंदेदा भी पला की ता बुरा लोका दे बारे कोई किन्दा भी बुरा अखी जन्दा है आप लोग लग जन्साद भी पला करीए गुसा भी नहीं आएँ अपने अंदर उधा फाइदा की होगा ऊसदा आपनो लाब की है देही रोग ना लग गई एक ता अपनी देही मतलब देह मतलब शरीर साढ़े शरीर नो कोई भी रोग नहीं लग जेगा क्योंकि बहुत सारी यह बैमारी यह जडियों गुसे दी वजा नार लग दीया मनुख है जड़ा एस दी मतलब की अवी होन समय इस तरह दा आगया भी हर बंदा आप आता इस तरह दे सुबा मतलब लोकां दे होगे कि छोटी छोटी गलते गुसा होंदा है होंदा ते बाबे शेख पीरीद ने किंना सोड़ा संदेश देता है कि जड़ा बंदा गुसे दे वेक नहीं होंदा जड़ा बंदा गल गलते गुसा नहीं करदा उस दे शरीर नो कोई भी रोग नहीं चूँदा उसनों कोई भी रोग नहीं लगदा पल्ले सब कुछ पाए उस बंदे नू सब कुछ प्राप्त होनदा है पल्ले सब कुछ पैंड़ा है पल्ले सब कुछ पैंड़ा मतलब होनदा है सब कुछ प्राप्त होना उस बंदे नू सब कुछ प्राप्त होनदा है प्यारे बच्चेए हो ते तुसी वी ना गुसा करया करो कदे वी आदेखो बाबशेग प्रीद जी ने किन्ना सोना मंतर देता है तो अडी अवस्ता है ना गुसा आ जैन्द है कई वरी आदेखो अपना गुसा कंट्रोल करया करो फरीदा बुरेदा पला कर गुसा मानना हंडा आए देही रोग ना लग गई पल्ले सब किछ पाई ठीक है विद्यारतियों अगले शलोकते चाल दें फरीदा कित्थे तैंडे मापेया जिनी तू जणे हो है तै पास हो ओई लाद गए तू अजैना पतीन हो है इस स्लोकते विच बाबा शेक फरीद जी ने नाश मानता देगाल कीती है भी तू एकना एकदर्ण हे मनोख तू एकना एकदर्ण इस दुनिया तो चले जाना है के ghee चले जाना है जेवे तेरे मापेयो चले गए सुनो की कहिंदे बाबा जी फरीदा कित्थै तेंडे मापया तेंडे मतलब तेरे मापया मतलब सदारनी अर्थ मापय मतलब माता पिता कित्थै तेंडे मापया तेरे हो मापयो कित्थे गए कित्थै मतलब कित्थे चले गए जिनी तू जने हो है जने हो हे दा मतलब जनम देना जिना ने तैनू जनम दिता सी ओ तेरे मापयों किते गए हुन पाव इस दुनिया तो चले गए मर गए इस जहान नू छट गए तैपासों हो ओए लाद गए तू अजय न पतीन हो हे तैपासों मतलब हो तेरे कोड़ों चले गए तेरे तो विच्छड गए तैपासों हो ओए लाद गए मतलब चले गए विच्छड गए तेरे कोड़ों चले गए तू अजय न पतीन हो हे पर तेनू हजय विए इस गालते यकीन नहीं है पतीन हो हे मतलब होंदा है पतीजणा पतीजणा दा मतलब होंदा किसे गालते यकीन करना परुसा करना यकीन तेनू हजे भी इस गलते यकीन नहीं आया कि जिवे तेरे माता पिता इस दुनिया तो चले गए ओमे एक ना एक दिन तुम भी इस संसार तो चले जाना है पाव तेरी भी मृत्यू निश्चित है नाशमान है तुम कहीं मतलो तुमें एक न में चले जाना नाशमानता दिगा लागी ना बाबेशेख फृदे इस शुलोक दा विशा है नाशमानता फरीदा किथे तैंडे मापियां तेरे ओ मापियों किथे चले गए जिनी तू जणे ओ है जिना ने तेनू जनम दिता तै पासों ओ इलाद गए ओ तेरे पासों तेरे कोणों चले गए इस संसार नू छटके तू अजैना पतीनो है पर तेनू अजेवी इस गलते यकीन नहीं आया केड़ी गलते कि ए जड़ा सरीर है नाशमान है एकना एक दिन मृत्व जड़ियों अवश आउनी है जरूर आउनी है ठीक है विद्यारतियों अगे सुनो अगला शलोग कमण सो अखर कमण गुण कमण सो मनिया मन्त कमण सो वेसो हों करी जेत वस आवे कंत अच्छा एस शलोक देवेच बाबे शेक फ्रीद ने एक सुवाल कीता है एक आशलोक है एक आखरी सलोक है तो आड़ा एवी मैं पढ़ दन नेवन सो अखर कमण गुण जेबा मनिया मन्त एत रह पैने वेस कर ता वस आवी कंत जेडा ता आशलोक है कमण सो अखर कमण गुण वाड़ा एस शलोक देवेच ता सुवाल कीते गई है ते जेडा है गा आशलोक आखरी तो आड़ी किताब देवेच दिता होया नेवन सो अखर कमण गुण एदे वेच ओना सुवाल ना दे जवाब है एक दूजे नाण सबंदत करके पढ़ने है अपमा ठीक है त्यार हो ना तुसी हाँ कमण सो अखर कमण मतलब केडा सोदा मतलब ओ उंदा है सोदा मतलब ओ ओ ओ केडा अखर ठीक है एना हो गया आर्थ कमण सो अखर ओ केडा अखर कमण गोण कमण सो मनिया मन्त मनिया दा मतलब ओंदा है शिरोमनी शिरोमनी दा मतलब ओंदा है सब तो उच्चा जड़ा होवे मन्त दा मतलब ओंदा है मन्तर बाबा शेख प्रीज की कहिंदे भी कमण सो अखर ओ, केड़ा अखर, कमनगोण, ओ, केड़ा गोण, आजेडे कमनशबद, जिन्झे वी आ गोण करते मा, सारे, एनानू, गोणे चिपका कारता है यहim fuss, आजब्द, एक, कमन, एक, कमन, एक, कमन, एक, एना सारे हैंदे अर्थ केड़ा ही बन दें, केड़ा, ठीक है, कमण सो अखर ओ केड़ा अखर कमण गोण कमण सो मनिया मंत ओ केड़ा शिरोमनी मंतर केड़ा शिरोमनी मंतर तेना स्वाल है वी केड़ा अखर है केड़ा गोण है ते केड़ा शिरोमनी मंतर सब तो उच्चा मंतर कमण सो वेसो हो करी चोथी गल चौथा स्वाल है, भी केडा वेस तारन करा मैं, वेस पहरावे नूँ कहे दिनने न, पहरावा, भी केडा वेस मैं तारन करा, केडा पहरावा पहरावा पहना, जेत वास आवे कंत, जी दे नाण मेरा पती पाव परमातमा, वास दे वे चाजे, मेरा होजे, मेरा परमातमा है ज हमझे कालनू प्रशन एज़डा शिरोमनी मन्तर जाओ केड़ा साभत उच्छा मन्तर प्रशण विस्व हों करी ते केड़ा वेस महता रन कर जीदे नाल मेरा पती परमेशर मेरे वासदे वेच्छ आजे चार प्रशन चारां दे उत्तर अगले शलोक देवेच्छा है आलो आया तो अडे उत्तर निवन सो अक्खर खमण गोण जेपा मणिया मंत ए त्रैपने वेसकार तावस आवीकंत अच्छा गोण केडा अच्छा अप सबतो पहला सी अक्खर अक्खर केडा निवन दा मतलब नीवा होके चलना जिनू अपा कैदने संसार देवेच्छा नीवा होके रहना नीवा होके जीवन जीना कहलो तुसी अपना निवा होके जीवन जीना लेख दिना में निर्मानता जीनु अपा कैद नेया दूसरे शब्दा में चा निर्मानता वाड़ा गोण कवण सो अखर अखर केड़ा होना चाहिए निर्मानता वाड़ा ठीक है भई प्यारे विद्यारतियों समथ गेला तसी काला निर्मान सो अखर खवण गोण खवण दा मतलब होनदा है सहारना सेहन करना जीनु आपा कैद ने सेहन करना ठीक है सेहन करना ते गोण केड़ा होना चाहिए सेहन करनदा परमातमा दे विशोड़े इनू सेहन करना जे बामनिया मन्त पinya जे बाता मतलब हुणं दे मिठा बोलना केड़ा बोलना मिठावडोलना जेबामनिया मंत ते श्रोवनी मंतरश केड़ा अपनी जबान तो निए त्रह पैने वेसकर ताव सभीकंत देद आ त्रे मतलब तेन, त्रे मतलब तेन केड़े केड़े, निर्मन सो अखर, एक ता निर्मानता दा अखर ता अखर केड़ा होना चाहिए, निर्मानता दा, ते गोण केड़ा होना चाहिए, सहार ना, सैन करना, जेबा मनिया मंत, ते श्रोमनी मंतर केड़ा होना चाहिए, अपनी जबान तो मिठा बोलना ए तेन वेस ए तेन तरांदे पहरावे थे पहने तुँ अपनी जिंदगी देविच तारन करले ता वास आवी कंत ता तेरा पती प्रमातमा है जड़ा ओ तेरे वास देविच आजावेगा ठीक है ना स्वाल जवाबी है ना द्वारे सोन लो पिशले स सलोक नू गवन्सस स अक्रख कमण गणंगणं कमं सो मैनिया मंत गणंगर्ङी जे तवास आवेकंत केड़ा अखर केड़ा गणंगरह है तारन करना जिदेमिरा पती प्रमातमा मेरे वास देविच आजे अगे निमनसस स अखर निर्मांता दा अखर कमणạnh्गोण आपने वेच जेबामनिया मंत ते अपनी जबान तो मिठा बोलन वाला जेडा स्रोमनी मंतर है ए अपने कुले होवे ए तरह पहने वेस कर ए तिन वेस आपा जिंदिगी देवेचे तार्न कर लिए ता असी आपने पती प्रमात्मानु प्राप्त कर नवांगे उसनु आपने व स्विच कर नवांगे सो प्यारे विद्यारतियों बाबा शेक फृरीद जी वाड़ा जेड़ा पार्थ है यह अपना खत्म हो चुक्या एक शब्द सी पढ़या सब तो पहला उस तो बाद आप बाकी सारे श्लोक पढ़े सो अगली जमात लेके जल्दी मिलते हैं जी सत शिर यह काल